नमस्कार दोस्तों, श्वागत है आप सभी का हमारे योटूब चैनल में फ्रेंस इस वीडियो में हम पाँच अमेजिंग प्रस्णों के बारे में जानेंगे जिसको जान कर आप दातों तले उंगली दबा लोगे बहुत ही मज़ा आने वाला है, चलो देखते हैं पहला नमबर प्रस्णों बहुत ही इंपोर्टन्ट है वा कौन सा जीव है, जिसके द्वारा मुझ से काटों पर फूक देने के बाद वा काटे मुलायम हो जाती है, फिर वा उसे खा लेता है एक बार और सुन लिजिए वो कौन सजीव है जिसके द्वारा मुह से कांटों पर फूख देने के बाद वो कांटे मुलायम हो जाती है वो फिर उसे खा लेता है समय शुरू आता है अब इसका एंसर बहुत ही महत पूर्ण है नोट कर लिजिए इसका एंसर होगा उट एक बार और सुन लिजिए इसका एंसर होगा उट दूसरा नमबर प्रस्ण बहुत ही महत पूर्ण है भारत के किस पडूसी देश की आकरिती अंडाकार है एक बार और सुन लिजिए भारत के किस पडूसी देश की आकरिती यानि आकार अंडाकार है इसके लिए समय देते हैं हम आपो इसका एंसर बहुत ही मौत पूर्ण है इसका एंसर होगा स्रिलंका एक बार और सुने जीए स्रिलंका आईए अगला प्रस्न देख लेते हैं तीन नमबर प्रस्न बहुत ही मौत पूर्ण है कौन सा ऐसा धातू है जो कमरे के ताप और द्रौव अवस्था में पाया जाता है एक बार और सुन लिजे कौन सा ऐसा धातू है जो कमरे के ताप और द्रौव अवस्था में पाया जाता है इसके लिए हम आपको दिएंगे 5 सेकंड का समय इसका एंसर बहुत ही मुध्पुन है इसका एंसर होगा पारा एक बार ओर सुन लिजी ये पारा जिसे मरकरी के नाम से भी जानते हैं आई अगला प्रसुन देख लेते हैं चार नमबर प्रसुन बहुत ही महत्पूर्ण है बिस्व का सबसे बड़ा प्रसु मेला कहां लगता है एक बार और सुन लिजे बिस्व का सबसे बड़ा प्रसु मेला कहां लगता है इसके लिए हम देंगे आपको 5 सिकंड का समय इसका एंसर बहुत ही महत्पून है इसका एंसर होगा सोनपूर एक बार और सुन लिए सोनपूर जो बिहार राज में पड़ता है आईए दिखते हैं पाचवे नमबर और आखरी नमबर प्रस इसका एंसर नोट कर लिए बहुत ही महत्पून है इसका दो कारण है पहला कारण दूसरे ग्रहों की कक्षा में परवेश करने के लिए और दूसरा कारण बहुत ही छोटा होने के कारण इसे ग्रहों की स्रेणी से निकाल करके बाहर कर दिया गया है तो यही था इस वीडियो में वीडियो चले को तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब लेब बेल आइकन को प्रेस के लिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में धन्यवाद